अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Rotational dynamics lecture number fifth, ठीक है। आज रोटेशनल डायनामिक्स से इस लेक्चर नंबर फिफ्थ में हम आपके टेक्स्ट बुक में जो Circular motion से रिलेटेड सॉल्व एग्जांपल है, जिसे न्यूमेरिकल कहा जाता है, इंशाअल्लाह अज़ीज़ उन तमाम न्यूमेरिकल्स को बड़े डिटेल में सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहला न्यूमेरिकल जो आपके टेक्स्ट बुक में पेज नंबर टू पर मेंशन किया गया है, example number first on page two, ठीक है। पेज नंबर टू पर एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट है। देखिए एग्जाम्पल क्या कहती है, a fan is rotating at ninety R P M. एक फैन है, एक आ, हमारे घर में लगा जो फैन है आ, वो नाइन्टी आर पी एम से रोटेट हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर रोटेशन दिया गया है उसका R P M rhythm per minute, इसका मतलब ये फ्रीक्वेंसी है। तो हम कहेंगे फ्रीक्वेंसी को हम एन वन से जाहिर करेंगे। एन वन इक्वल टू कितना है, नाइन्टी आर पी एम, ठीक है। आप इसको आर पी एम है, हमारा हम इसको कन्वर्ट करेंगे सेकेंड में, तो नाइन्टी को डिवाइडेड कर डिवाइड करना है आपको सिक्सटी से, है ना, sixty R P S, zero zero cancel, nine upon six R P S, ठीक है। ये आ गया आपके पास में एन वन, कितना आ गया, nine upon six R P S. हम इसको थ्री अपॉन टू भी लिख सकते हैं, ठीक है, या इसको आगे चल के one point five R P S भी लिख सकते हैं। एन वन आ गया हमारे पास में one upon five R P S या थ्री अपॉन टू या नाइन अपॉन सिक्स, ठीक है। देखिए आगे, it is then switch off, बाद में वो बंद हो गया। तो जब बंद हो जाएगा तो ये इनिशियल फ्रीक्वेंसी नाइन्टी आर पी एम है, जब बंद हो जाए हो जाता है, ऑफ हो जाता है, तो जो फाइनल फ्रीक्वेंसी हमारी, हम उसको एन टू से जाहिर करेंगे, वो हो जाएंगी हमारी जीरो। डेफिनेटली अगर फैन रोटेट करना बंद हो जाएगा तो फ्रीक्वेंसी कितनी हो जाएगी, जीरो, ठीक है। It stop after twenty one revolutions. ये जो है जब फैन बंद हुआ तो उसने कितने चक्कर मुकम्मल करने के बाद में, कितने रिवॉल्यूशन कंप्लीट करने के बाद में स्टॉप हुआ हो, नाइन ट्वेंटी वन। तो हम ये इसको एन से जाहिर करेंगे। एन हमारे पास में क्या है, एन है नंबर ऑफ रिवॉल्यूशन, ठीक है। और ये एन इक्वल टू कितना है, एन इक्वल टू हमारे पास में twenty one. Calculate the time taken by it to stop, इसे रुकने के लिए जो वक्त लगेगा वो हमको टाइम कैलकुलेट करना है, हमें यहाँ पर टी निकालना है, ठीक है। और एक इसने कंडीशन बताया आपको, assuming that the frictional torque is constant, और हमको यहाँ पर अज्यूम करना है कि जो हमारा टॉर्क है फ्रिक्शनल वो क्या है आपके पास में, कांस्टेंट है। ये एक आपको हिंट दी गई है, इसकी मदद से हमको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। हमारे पास में इनिशियल फ्रीक्वेंसी है, ठीक है, one point five R P S, हमारे पास में final frequency N two zero है, क्योंकि एक पर्टिकुलर टाइम के बाद में स्टॉप हो जाता है। नंबर ऑफ रिवॉल्यूशन वो कितने हैं, ट्वेंटी वन है। टाइम हमको कैलकुलेट करना है, सवाल में दिया गया है कि जो फ्रिक्शनल कांस्टेंट है, फ्रिक्शनल टॉर्क जो है वो कांस्टेंट है, ठीक है। तो आइए इसको इसको सॉल्व करते हैं। देखिए इसका सॉल्यूशन किस तरह से होगा। आ, इसके बाद वाला चैप्टर है जिसका नाम है रोटेशनल मोशन, उसमें एक इक्वेशन आने वाली है, वो इक्वेशन मैं आपको बता देता हूँ। टॉर्क इक्वल टू होता है आई अल्फा, ठीक है। इसका प्रूफ भी मैं आपको इंशाल्लाह उस लेक्चर में दूंगा। टॉर्क जो है वो गर्दिशा है, आई जो है मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, जिसे जमूद का म्यारी असर कहते हैं, the product of mass radius का स्क्वायर, और अल्फा जो है ज़ाविया इसरा angular acceleration. Is it clear? तो यहाँ पर एक बात देखिए, इसने कहा है कि टॉर्क जो है वो कांस्टेंट है। तो याद रखिए अगर टॉर्क कांस्टेंट है तो जो एक्सेलरेशन है वो रास्त तनासुब में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। अगर टॉर्क कांस्टेंट होगा तो याद रखिए एक्सेलरेशन भी कांस्टेंट होगा, ठीक है। तो अगर एक्सेलरेशन कांस्टेंट है इसका मतलब स्पीड भी कांस्टेंट है, ठीक है। स्पीड कांस्टेंट है इसका मीन्स ये है कि हम यहाँ पर कौन सी इक्वेशंस इस्तेमाल कर सकते हैं टाइम निकालने के लिए, तो उसका आंसर है काइनेमेटिक्स इक्वेशन, ठीक है। काइनेमेटिक्स इक्वेशन कौन कौन सी है जो हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे? एक एक इक्वेशन आप जानते हैं we equal to होता है you plus A T, और एक मसावात होती है v square equal to u square plus two a s, ठीक है। ये लीनियर काइनेमेटिक्स में था, अब हम इसको लीनियर में नहीं है, यहाँ पर क्या है हमको इस, इस चैप्टर में से ये Circular motion है तो हम इसको चेंज करते थे, हमको पता है चेंज कैसे करेंगे। तो v जो होता है वो चेंज होता है ओमेगा से, लेक्चर नंबर फर्स्ट में मैंने सिखाया था आपको। V change होता है ओमेगा से, हम इसको कर देंगे omega final equal to u जो है वो ओमेगा इनिशियल से चेंज होगा, प्लस a जो होगा वो अल्फा से चेंज होगा, टी एज it is रहेगा, है ना। हम इसको क्या कर सकते हैं, हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं omega final minus omega initial equal to alpha t। इसका मतलब omega final minus omega initial और टी को नीचे ला लो, divided by t equal to alpha. ये हमारी फर्स्ट इक्वेशन आ गई, इसको हम इक्वेशन नंबर वन बोलेंगे। क्या बोलेंगे इसको? इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। इसी तरह से इस इक्वेशन को हम चेंज करेंगे। v जो है फाइनल वेलोसिटी है, हम इसको ओमेगा v जो होता है वो ओमेगा से चेंज होता है, ओमेगा फाइनल का स्क्वायर इक्वल टू u जो है वो ओमेगा इनिशियल से रिप्लेस होगा, square plus two as it is रहेगा, ए अल्फा से चेंज होगा और एस जो होगा वो थीटा से चेंज होगा। आप एक लेक्चर नंबर फर्स्ट में जाकर देख सकते हो। फिर से हम इसको इस तरह से कन्वर्ट करेंगे, ओमेगा फाइनल स्क्वायर ये प्लस का है, इधर आकर माइनस का, omega initial square equal to two alpha into theta. यहाँ से हम क्या करेंगे, टू थीटा को नीचे ला लेंगे, omega final minus omega initial, इन दोनों का square divided by two theta नीचे आ जाएगा, यहाँ पर क्या बच जाएगा अल्फा। Equation number two. अगर हम मसावत नंबर एक और दो को गौर से देखें तो इसमें मसावत नंबर एक और दो की जो ये वाली साइड है राइट हैंड साइड वो एक जैसी है, तो definitely by one and two left hand side भी एक जैसी हो जाएंगी। तो हम यहाँ लिखेंगे बाय वन एंड टू, मसावत नंबर एक और दो की बिना पर। मसावत नंबर एक और दो के हमारे पास में एक है हमारे पास में omega final minus omega initial divided by t equal to, देखिए यहाँ पर हम मैथमेटिक्स से एक फार्मूला लगा देंगे, a square minus b square, वो क्या होता है a plus b a minus b, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसको करेंगे पहले a plus b omega final omega initial और ए प्लस बी फिर बाद में a minus b divided by नीचे क्या है टू थीटा, ठीक है। देखिए omega final minus omega initial और ओमेगा फाइनल ओमेगा इनिशियल यहाँ से कैंसिल हुआ, यहाँ पर क्या बचा, यहाँ पर बचा हमारे पास में one upon t equal to यहाँ पर है omega final plus omega initial divided by two theta, ठीक है। अब यहाँ क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तिरछी ज़रब, इसका काम हो चुका है, इसको हम इरेज कर देते हैं यहाँ से।
ठीक है, देखिए यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये टू थीटा को इधर मल्टीप्लाई कर दो, ये हो जाएगा आपका two theta equal to T को इधर मल्टीप्लाई कर दो, ये हो जाएगा आपका omega final plus omega initial into T. ठीक है, हमको टी कैलकुलेट करना है तो हम इसको लिखेंगे टू थीटा डिवाइडेड बाई नीचे आ जाएगा omega final minus omega initial equal to T, है ना। देखिए अब ओमेगा जो है वो एंगुलर वेलोसिटी है और एंगुलर वेलोसिटी का हमारे पास में फार्मूला है, हम जानते हैं ओमेगा इक्वल टू होता है टू पाई एन। हम ये फार्मूला क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि हमको फ्रीक्वेंसीज दी गई है, ठीक है, इसीलिए हम इसको क्या करेंगे, जो हमारा एंगुलर वेलोसिटी है उसको फ्रीक्वेंसी में कन्वर्ट करने के लिए omega equal to two pi N का फार्मूला इस्तेमाल करेंगे। तो हम जानते हैं ओमेगा बराबर होता है टू पाई एन, या इसको हम टू पाई अपॉन टी भी लिख सकते हैं। ठीक है, चलिए इसमें रख दीजिए इसको two theta equal to omega, omega किसके बराबर है टू पाई एन, यहाँ पर कर दीजिए फाइनल माइनस ओमेगा किसके बराबर है टू पाई एन, यहाँ लगा दीजिए इनिशियल इक्वल टू टी। यहाँ से क्या कॉमन निकलेगा, यहाँ से टू पाई कॉमन निकलेगा, तो ये हो जाएगा आपका two theta divided by two pi को हमने कॉमन निकाला, यहाँ बचा N of final minus N of initial equal to यहाँ पर क्या बचेगा स्मॉल टी। ठीक है, अभी देखिए हमारे पास में हम इसमें से टू टू को कैंसिल कर सकते हैं, ओके। अगर टू टू को कैंसिल करेंगे तो ऊपर क्या बचेगा theta upon pi N of final minus N of initial equal to T, है ना। अच्छा देखो अब हमारे पास में एन ऑफ फाइनल तो जीरो है, देखिए एन ऑफ फाइनल जीरो है, एन ऑफ इनिशियल हमारे पास में वन पॉइंट फाइव है, हमारे पास में पाई की वैल्यू भी है बाईस बटे सात या तीन आशारिया एक चार, लेकिन थीटा नहीं है। आप थीटा कैसे कैलकुलेट करेंगे इसको जरा गौर से समझिए। लेक्चर नंबर फर्स्ट में जब मैं आपको सर्कल पढ़ा रहा था तो मैंने आपको बताया था कि पूरा एक सर्कल कितने फेस पर मुकम्मल होता है। अगर मुझे पूरा एक रिवॉल्यूशन कंप्लीट करना है, इस तरह से देखिए पूरा एक रिवॉल्यूशन अगर कंप्लीट करना है तो ये रिवॉल्यूशन कितने फेस पर कंप्लीट होता है। लेक्चर नंबर फर्स्ट में जाके देखिए कि वन रिवॉल्यूशन वन रिवॉल्यूशन के लिए हमको टू पाई फेस चाहिए। अच्छा, अगर मैं यहाँ पर एन रिवॉल्यूशन कंप्लीट करना चाहता हूँ, कितने रिवॉल्यूशन, एन रिवॉल्यूशन, तो मेरे पास में यानी कि मैं पूरा एक थीटा मुकम्मल करना चाहता हूँ तो मुझे कितना फेज लगेगा, मुझे लगेगा टू पाई एन, मल्टीप्लाई किससे करना, एन से। इसका मीन्स ये है कि थीटा हमारे पास में कितना आ गया, थीटा हमारे पास में आ गया टू पाई एन। इस थीटा को हम वहां पर इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, हम ये इस्तेमाल करेंगे two pi N divided by pi into N of final minus N of initial equal to T. ठीक है, पाई से पाई क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। अगर हमने पाई से पाई को कैंसिल किए तो हमारे पास में क्या बचा, देखिए हाँ हमारे पास में बचता है टी इक्वल टू, यहाँ से पाई कैंसिल हो गया, यहाँ बच गया टू मल्टीप्लाई बाय एन कितना है, एन हमारे पास में ट्वेंटी वन है, यहाँ ट्वेंटी वन रख दीजिए, डिवाइडेड बाय हमारे पास में एन ऑफ फाइनल कितना है जीरो, इसका मतलब ये कैंसिल हो जाएगा। आ, दो मिनट, यहाँ कुछ मिस्टेक हुई है, हाँ यहाँ पर प्लस चाहिए हमको। देखिए हमने क्रॉस मल्टीप्लाई किया ना, ये प्लस है, ये भी प्लस है, ये भी प्लस है, ये भी प्लस है और ये भी प्लस है, ठीक है। यहाँ प्लस था ना, सॉरी उसके लिए। अच्छा अब यहाँ पर एन ऑफ इनिशियल हम एज it is रहने देंगे, इक्वल टू टू यहाँ पर एज it is रहने दो, ट्वेंटी वन में as it is. N of initial कितना है हमारे पास में, तो एन ऑफ इनिशियल हमारे पास में थ्री अपॉइंट टू है, हम यहाँ पर थ्री अपॉइंट टू इस्तेमाल करेंगे, थ्री अपॉइंट टू है ना। टू नसबनुमा का नसबनुमा शुमार कुनिंदा में शुमार कुनिंदा में जाता है, तो ये हो जाएगा आपका दो दूनी चार, यहाँ पर twenty one divided by three, तीन का तीन, तीन सत्ता इक्कीस, यानी कि टी इक्वल टू कितना बचा चार ज़रब सात, यानी कि टी इक्वल टू सात चौक अट्ठाईस, और इसका यूनिट होगा सेकंड, क्योंकि हमने यहाँ पर इसको रिदम पर मिनट को रिदम पर सेकंड में कन्वर्ट किया था और टाइम की यूनिट भी होती है वो सेकंड होती है। तो टी इक्वल टू हमारा आंसर कितना आ गया ट्वेंटी एट सेकंड। ये हमारा फर्स्ट न्यूमेरिकल मुकम्मल। फाइव पर है, example number second on page five, ठीक है। देखिए एग्जाम्पल क्या कहती है, a motorcyclist to be to be treated as point mass. एक मोटरसाइकिलिस्ट है जिसे पॉइंट मास के तौर पर ट्रीट किया गया है, is taken is undertake horizontal circular motion inside the cylindrical wall of well of inner radius four metre. एक मौत का कुआं है जिसमें जिसका रेडियस चार मीटर है और उस मौत के कुएं में एक मोटरसाइकिलिस्ट जो है वो हॉरिजॉन्टल सर्कुलर मोशन परफॉर्म कर रहा है, ठीक है। तो हमारे पास में रेडियस दिया गया है, आर इक्वल टू कितना है, आर इक्वल टू हमारे पास में फोर मीटर है, है ना। Coefficient of static friction between the tyre and the wall is zero point four. और आ, मौत के कुएं की सतह और गाड़ी के टायर के दरमियान में जो कोएफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन है उसकी वैल्यू दी गई है, म्यू एस हमारे पास में दिया गया है जीरो पॉइंट फोर। क्या बोला है उसने, calculate the minimum speed and frequency necessary to perform this stunt. आपको क्या क्या कैलकुलेट करना है, आपको मिनिमम स्पीड निकालनी है, यानी कि हमको we minimum calculate करना है और उसी के साथ साथ में फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट करनी है, और जी दिया गया है टेन मीटर पर सेकंड का स्क्वायर, ठीक है। देखिए बहुत आसान क्वेश्चन है, कुछ खास बात नहीं है इसमें। हमको पहले we minimum निकालना है। तो जब हमने वॉल ऑफ वेल पर क्वेश्चन सॉल्व किया था, एक इक्वेशन निकाली थी हमने, V minimum equal to under root of R G divided by mu S, okay. इसका मीन्स क्या होगा, आर की वैल्यू हमारे पास में कितनी है, फोर है, जी हमारे पास में टेन है, डिवाइडेड बाय म्यू एस कितना है, जीरो पॉइंट फोर, ठीक है। हम इसको लिखेंगे four multiply by ten divided by, मैं जीरो पॉइंट फोर को लिखूंगा फोर इंटू टेन सी पावर माइनस के वन, ठीक है। अच्छा ये आपने एक मुकाम इधर ला लिया, तो फिर क्या बचेगा, फिर हमारे पास में बचेगा under root of four into ten ten, और ये मनफी का वन ऊपर जाके मुस्बत का हो जाएगा तो ये सौ बन जाएंगे, divided by four, four four यहाँ से कैंसिल, तो यहाँ पर क्या बचा, यहाँ हंड्रेड बचा, हंड्रेड बाहर निकल के क्या बनेगा टेन। तो we minimum हमारे पास में कितना आ चुका है, we minimum हमारे पास में आ चुका है टेन मीटर पर सेकंड, ठीक है, आसान है, निकल चुका है। नेक्स्ट है हमको एन निकालना है, फ्रीक्वेंसी। हम फ्रीक्वेंसी कैसे निकालेंगे, तो फ्रीक्वेंसी निकालने के लिए एक बात याद रखिए, हमको क्या क्या दिया गया पहले वो सोचिए। आपको रेडियस दिया गया और वेलोसिटी है, रेडियस है और वेलोसिटी हमारे पास में, और हमको फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट करना है, तो हमको सोचना पड़ेगा हम कौन सा फार्मूला लगाएंगे। हम यूज करेंगे v equal to R omega.
Relation between linear velocity and angular velocity, और आर इक्वल टू ओमेगा हम जानते हैं टू पाई एन। देखिए अगर हमको एन निकालना है तो वी भी हमारे पास में, आर भी है, टू बी और पाई की वैल्यू भी हमको पता है। हम इसको कैसे लिख सकते हैं, हम इसको लिख सकते हैं we upon, ये पूरा फिक्रा नीचे आ जाएगा टू पाई are और equal to N, N equal to V की वैल्यू कितनी है हमारे पास में, वी तो टेन निकला है, divided by two as it is होगा, पाई की वैल्यू तीन आशारिया एक चार और रेडियस हमारे पास में चार है, ठीक है। इसका मतलब एन इक्वल टू ये हो जाएगा ten divided by three point one four को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स पॉइंट टू एट होगा इंटू फोर, दो के पहाड़े से इसको काटेंगे, दो पंजे दस, दो दूनी चार, यानी कि N equal to five upon six point two eight multiply by two, ठीक है। इसको मल्टीप्लाई कीजिए और डिवाइड कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा यहाँ पर फ्रीक्वेंसी और उसका यूनिट होगा रिवोल्यूशन पर सेकंड। आप इतना तो घर पे परफॉर्म कर सकते हो, बस इनको डिवाइड करना है, मल्टीप्लाई करके डिवाइड कर दीजिए, या दूसरा तरीका यह है कि इसको इधर इसको इधर ले लीजिए, इसका रेसिप्रोकल निकाल लो। बहुत सारे तरीके आप इसको सॉल्व कर सकते हो, आपको पता है लॉग टेबल में हमने डिटेल में सीखा था। तो ये हमारे एग्जाम्पल नंबर टू है जिसका आंसर आ चुका है, पहले का दस मीटर पर सेकंड और इसका आप आंसर निकालने वाले हो। इसका आंसर मैं बता देता हूँ यहाँ पर zero point four revolution per second आने वाला है, या जीरो पॉइंट थ्री नाइन भी आ सकता है किसी किसी का। तो ये हमारा एग्जाम्पल नंबर सेकंड भी मुकम्मल होता है। फिर है एग्जाम्पल नंबर थ्री और ये है आपके पेज नंबर सेवन पर, ठीक है, जो बैंकिंग ऑफ रोड पर मुनहसिर है। सुनिए, बहुत अच्छा सवाल है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको अच्छे से समझिए। A racing track of curvature nine point nine metre is banked. एक रेसिंग ट्रैक है जिसका कर्वेचर दिया गया है, ठीक है, कर्वेचर मतलब उसका रेडियस दिया गया, रेडियस है नाइन पॉइंट नाइन मीटर, यानी कि हमारे पास में आर बराबर कितना है nine point nine metre. Is banked at tan inverse zero point five और थीटा कितना है, थीटा हमारे पास में है tan inverse zero point five, तो इसको हम लिख सकते हैं tan theta equal to zero point five, ठीक है, इतना हमारे पास में जाविया पुष्पबंध दिया गया है। Coefficient of static friction between the track and the tyre of vehicle is zero point two. Mu s हमारे पास में coefficient of static friction zero point two है। Determine the speed limits with ten percent margin. आपको स्पीड लिमिट, स्पीड लिमिट मतलब वी मैक्स और we minimum और वी मैक्स मालूम करना है with ten percent margin. Speed limits जो होती है, मैंने आपको जब ये क्वेश्चन करवाया था तो बताया था स्पीड लिमिट का एक तो मिनिमम भी हो सकती है और मैक्सिमम। ये टेन परसेंट मार्जिन का मतलब क्या है, तो इसका मतलब मार्जिन का मतलब क्या है, तो टेन परसेंट मार्जिन का मतलब ये है कि जो आपको मिनिमम वेलोसिटी दी गई आप उससे दस परसेंट ज़्यादा चल सकते हो, और जो मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी दी गई है उससे आपको दस परसेंट कम चलना है। तो टेन परसेंट का मार्जिन का मतलब यही है, अगर मिनिमम है तो दस परसेंट आप ज़्यादा रफ्तार से चल सकते हो, अगर मैक्सिमम है तो आपको दस परसेंट रफ्तार से कम चलना पड़ेगा, ठीक है, इसका ये मतलब है। आइए इसको कैलकुलेट करते हैं। We minimum का फार्मूला हम सभी को पता है, we minimum equal to होता है under root of R G Tan theta minus of mu s divided by one plus mu s tan theta, ठीक है। तमाम वैल्यूज़ को यहाँ पर हम रखते हैं। आर की वैल्यू हमारे पास में कितनी है, नाइन पॉइंट नाइन है, और जी भी हम जानते हैं, जी तो टेन होता है, जी कितना लेना है हमको, टेन लेना है। यहाँ पर यहाँ लिख लीजिए g equal to ten metre per second का स्क्वायर, ठीक है। इंटू टेन थीटा कितना हमारे पास में जीरो पॉइंट फाइव है, माइनस म्यू एस कितना है जीरो पॉइंट टू है, divided by one plus mu s कितना है जीरो पॉइंट टू है, मल्टीप्लाई बाय टेन थीटा कितना है जीरो पॉइंट फाइव है, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे, देखिए नाइन पॉइंट नाइन को हम टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये नाइन्टी नाइन हो जाएंगे, आचार्य जो एक मुकाम उधर चले जाएगा, ठीक है। Equal to zero point five में से sorry multiply equal to zero point five में से जीरो पॉइंट टू जाएंगे तो यहाँ पर बचेंगे zero point three divided by यहाँ पर वन एज it रख लीजिए, प्लस हम अगर जीरो पॉइंट टू को जीरो पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आंसर आएगा, जीरो पॉइंट फाइव को जीरो पॉइंट टू से मल्टीप्लाई कीजिए तो पाँच दूनी दस का सिफर, हाथ का एक, दो सिफर सिफर, एक का एक, एक मुकाम छोड़ दीजिए, सिफर फाइव सिफर और सिफर सिफर सिफर, सिफर का सिफर, वन का वन, सिफर का सिफर, कितने प्लेस के बाद में आश्चर्य चाहिए, एक और एक दो, तो एक और एक दो, यानी कितना आ गया जीरो पॉइंट वन जीरो। मैं आपको एक एक चीज़, ये कोई खास बात नहीं है लेकिन मैं फिर भी आपको करवा के दे रहा हूँ, है ना, ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना जाए। ये होगा आपका जीरो पॉइंट वन जीरो, ओके। अब देखिए नेक्स्ट क्या होगा, we minimum हम यहाँ पर कैलकुलेट कर रहे हैं, V minimum equal to under root of ninety nine है हमारे पास में, और ये हमारे पास में zero point three divided by, इसको प्लस करना है तो हमको क्या करना है, वन पॉइंट जीरो जीरो में कितना ऐड ऐड करना है, zero point one zero add करना है। तो जीरो का जीरो, वन का वन, पॉइंट का पॉइंट, वन का वन, यानी कि यहाँ कितना हो जाएंगे <clears throat> one point one zero. इसका मतलब V minimum equal to under root of ninety nine, इसको हम लिखेंगे तीन ज़रब दस की कुव्वत मनफी का एक, इसको लिखेंगे हम ग्यारह पॉइंट जीरो ज़रब दस की कुव्वत मनफी का दो, ठीक है। ये हो जाएगा हमारे पास में V minimum equal to under root of ninety nine into ten into into three divided by eleven, eleven one ज़ार eleven और एलेवन नाइन ज़ार नाइन्टी नाइन। तो देखिए हम इसको डायरेक्ट लिख लेते हैं यहाँ पर नाइन इंटू थ्री और ये हमारे पास में सॉरी माइनस का वन चाहिए, माइनस का वन प्लस का वन कैंसिल हो जाएगा यहाँ से, तो क्या बचेगा nine nine multiply by three, तो we minimum हो जाएगा हमारे पास में under root of nine three ज़ार ट्वेंटी सेवन। तो ये आ गया अपने पास में we minimum और इसका unit metre per second. Twenty seven को अब हमको बाहर निकालना है तो आप यहाँ पर लॉग टेबल का भी यूज़ कर सकते हो। मैं आपको डायरेक्ट ट्रिक बताता, अगर हम पाँच का लेंगे तो पाँच पाँच पच्चीस होते हैं और छः छः का छत्तीस होते हैं, तो पाँच पाँच पच्चीस, यानी कि ये लगभग V minimum equal to five point one या टू मीटर पर सेकंड आ सकता है। आप इसको लॉग टेबल से देख लेना है आपको, ठीक है। तो five point one metre per second. अब ये तो हमारे पास में we minimum निकल गया, इसका हमको टेन परसेंट मार्जिन निकालना है, है ना। यानी कि हमारे पास में वेलोसिटी कितनी दी गई है, पाँच मीटर पर सेकंड की कम से कम रफ्तार से आपको चलना है, तो आप इसमें दस परसेंट ज़्यादा रफ्तार से चल सकते हो मिनिमम वाले केस में, और मैक्सिमम वाले केस में दस परसेंट रफ्तार से हमको कम चलना पड़ेगा। तो इसका हम टेन परसेंट निकालते हैं, V minimum of speed equal to, देखिए हम क्या करेंगे, five point one into ten percent margin है तो हंड्रेड में टेन मिला देंगे, ठीक है, टेन परसेंट मार्जिन है तो टेन मिला देंगे डिवाइडेड बाय हंड्रेड, क्योंकि इसका परसेंट हमको कैलकुलेट करना है। यहाँ पर से सिफर सिफर कैंसिल हो जाएगा तो क्या बचेगा हमारे पास में, बचेगा V minimum equal to five point one into eleven divided by ten, ten ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा we minimum equal to, देखिए ये हो जाएगा आपका five point one into eleven into ten C power minus के वन, ठीक है। तो we minimum equal to क्या करना है अभी अभी आपको इलेवन को फिफ्टी वन से मल्टीप्लाई करना है, इलेवन वन ज़ार इलेवन और वन यहाँ पर कैरी रहेगा, eleven five ज़ार fifty five, fifty five plus one fifty six, ठीक है। आचार्य कितने मुकाम के बाद में आना चाहिए, एक मुकाम के बाद में, तो इसका आंसर कितना आ गया छप्पन आशारिया एक, तो यहाँ रख दीजिए छप्पन आशारिया एक ज़रा दस की बात मनफी का एक, इसका मतलब we minimum हमारे पास इसमें कितना आ गया मार्जिन, एक मुकाम आशारिया और इधर जाएगा five point six one metre per second, ठीक है। ये निकल गया आपके पास में we minimum. तो आसान है, आप इसका स्नैपशॉट ले सकते हो। और अब इसका सेकंड पार्ट अभी बाकी है, उसको उसमें सुनिए आपको सिर्फ क्या करना है, आपको ये करना है कि यहाँ पर we minimum की जगह मैक्सिमम होगा, यहाँ पर आपको प्लस लगाना है और यहाँ पर माइनस लगाना है। पूरा question as it is solve करना है। जब हम इसकी स्पीड निकालेंगे टेन परसेंट मार्जिन, तो आपको जो हमने यहाँ पर हंड्रेड में टेन परसेंट ऐड किया था मिनिमम में, आपको मैक्सिमम में उसमें से माइनस करना है। तो यहाँ पर कितना होगा ninety nine upon hundred. पूरा क्वेश्चन एज it is आप घर पे ट्राई कीजिए, मुझे ऐसी उम्मीद है आपको अगर आप ये अच्छे से समझेंगे तो न्यूमेरिकल भी आपको आ जाएगा, ठीक है। तो ये थर्ड वाले example number one point four और पेज नंबर पर है ये नाइन, ठीक है। दो एग्जाम्पल है पेज नंबर नाइन पर, इसको अच्छे समझिए, बहुत बड़ी है लेकिन बहुत आसान है। सबसे पहले मैं इसकी डायग्राम बना देता हूँ, बाद में आपको समझा दूंगा। तो देखिए इसकी डायग्राम कुछ इस तरह से है, ये वाला जो डिस्टेंस है ये हमारे पास में टू पॉइंट वन मीटर है ना। देखिए बहुत आसान सवाल है। A merry go round usually consist of of central of central vertical pillar. एक मैरी गो राउंड है जिसमें एक सेंट्रल वर्टिकल पिलर है, इस तरह से आपको दिखाई दे रहा है। At the top of its, इसके ऊपर horizontal rod which can rotate about vertical axis, उसके ऊपर एक इस तरह से हॉरिजॉन्टल आपको दिखाई दे रही है रॉड है जो इस तरह से वर्टिकली घूम सकती है, ठीक है। Which can rotate about vertical axis. At the end of this horizontal rod, इस हॉरिजॉन्टल रॉड के मुक, आखिरी मुकामों पर, मतलब ये वाले एंड्स पर rod, there is a vertical rod fitted like an elbow joint, और यहाँ पर इस तरह से एल्बो जॉइंट की तरह दो वर्टिकली रॉड है, ठीक है। जैसे इस तरह से देखिए, इस तरह से एल्बो जॉइंट है ना, तो ये आपका इस तरह से आपका पहले इस तरह से एक शक्ल है, उसमें आपके दो इस तरह से एल्बो जॉइंट है, इस तरह से आपका एक मैरी गो राउंड है, ठीक है। और ये जो मैरी गो राउंड है, मैरी गो राउंड के अंदर क्या खास बात सुनिए, at the lower end of the each vertical rod, इस हर वर्टिकल रॉड के लोअर एंड पर There is a horse on which the rider can sit, और यहाँ पर इस तरह से घोड़े लटके हुए हैं, ठीक है, हॉर्स लटके हुए हैं जिस पर राइडर बैठ सकता है आसानी से। There is a horse on which rider can sit. As the merry go round is set into a rotation, जब इस तरह का आपका मैरी गो राउंड ऐसे था, जब ये रोटेशन परफॉर्म करेगा तो सुनिए क्या होगा, there there vertical rod move away from the axle by making some angle. तो जब वो घूमेगा तो ये इस तरह से जो आपका मैरी गो राउंड थे, तो इसमें जो वर्टिकल जो आपको दो सेक्शन दिखाई दे रहे हैं वो जब घूमेंगे रोटेशन परफॉर्म करेंगे तो ये इस तरह से हो जाएंगे और पर्टिकुलर यहाँ पर एंगल बनाएंगे इस तरह से। देखिए ये ऐसा पर्टिकुलर एंगल बनाएंगे। और उसने बोला कि जो थीटा है ये कब की बात कर रहा है, जब ये रोटेशन करेगा तो ये थीटा उसने दिया है, थीटा इक्वल टू कितना है, theta equal to thirty seven degree है, है ना। तो ये थीटा हमको दे दिया गया है कितना है, थर्टी सेवन डिग्री, और ये वाला डिस्टेंस भी हमको दे दिया गया है वन पॉइंट फाइव मीटर, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ। और ये वाला रेडियस तो हमको यहाँ तक तो दिया है इसने two point one metre, okay. और ये वाली वैल्यू हमको नहीं पता, हम इसको एक्स देते हैं यहाँ से लेकर यहाँ तक, है ना। इसका रेडियस क्या होगा, इसका रेडियस ये सेंटर से लेकर यहाँ तक होगा, इतना रेडियस नहीं होगा बल्कि उसके अंदर एक्स भी हमको ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। और क्या खास बात किसके अंदर, इसके अंदर इसने इसकी जी की वैल्यू आपको बोला है कि जी आपको इस्तेमाल करना है pi square metre per second का स्क्वायर, उसी के साथ साथ में साइन, ये जो साइन यहाँ एंगल है thirty seven, sine thirty seven की उसने वैल्यू आपको दी दी है वो है जीरो पॉइंट सिक्स, ठीक है। इसी के साथ साथ में हाँ ये तमाम चीज़ें आपके पास में, थीटा भी आपके पास में। उसने क्या बोला है, figure show merry go round vertical perform, calculate the frequency of revolution of merry go round. हमको यहाँ पर फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट करना है, इसका मीन्स ये है कि हमको यहाँ पर क्या निकालना है, एन निकालना है, है ना। तो देखिए बहुत आसान सा सवाल है, आपको सबसे पहले इसमें क्या चीज़ समझनी है, एक मैरी गो राउंड है जो इस तरह से गोल घूम रहा है, ये वाली वैल्यू हमको नहीं पता, हमको यहाँ पर फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट करना है। देखिए साइन साइन थर्टी सेवन के ताल्लुक से ये जो जीरो पॉइंट सिक्स वैल्यू है, मैंने इसको क्या लिखूंगा, मैं इसको लिखूंगा थ्री बाय फाइव, ठीक है। मैं इसको थ्री बाय फाइव क्यों लिख रहा हूँ, अगर हम थ्री बाय फाइव को डिवाइड करेंगे एक दूसरे से तो आप करके देख सकते हैं आंसर आपका जीरो पॉइंट सिक्स आएगा, है ना। अगर मैं साइन थर्टी सेवन है, अगर मैं यहाँ पर कॉस थर्टी सेवन लिखूँ तो आपको इस्तेमाल करना है फोर बाय फाइव, कितना इस्तेमाल करना है, फोर बाय फाइव, ठीक है। अगर हम यहाँ से टेन थर्टी सेवन निकालें, क्योंकि इसका भी काम है हमारे को, अगर टेन थर्टी सेवन निकालें तो कितना होगा, तो हम जानते हैं टेन क्या होता है, साइन अपॉन कॉस, तो ये आपके पास में साइन की वैल्यू अपॉन कॉस, तो कॉस को अपन अपॉन वाला है जो उसको मल्टीप्लाई में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो ये हो जाएगा आपका five upon four, five five cancel, तो टेन की वैल्यू कितनी आ गई, थ्री अपॉन फोर, ठीक है। थ्री अपॉन फोर को आप डिवाइड कर दीजिए, आपके पास में आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास में इतनी वैल्यू है, हमको क्या कैलकुलेट करना है, हमको एन एन निकालना है। अब यहाँ जरा गौर से देखिए, ये जब मैरी गो राउंड घूमेगा, यहाँ पर कोई हॉर्स राइडर बैठेगा तो उसमें कितने फोर्सेस अमल करेंगे, ये हमको जरा कुछ कोनिकल पेंडुलम की तरह दिख रहा है, ठीक है। तो हम यहाँ जरा गौर से देखें, यहाँ पर सबसे पहले हमको इसका वेट एम जी जो वर्टिकली डाउनवर्ड दिखेगा, है ना, वेट हमेशा वर्टिकली डाउनवर्ड होता है। अब जो टेंशनल फोर्स है वो इसके ये वाले पॉइंट के जानिब लग रहा है, तो इधर आ गया हमारा टेंशन फोर्स, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर अगर एंगल है तो इसको इस तरह से मिला देंगे, ये वाला जो कंपोनेंट होगा और ये वाला कंपोनेंट, दो कंपोनेंट हमको निकालने हैं, है ना। तो देखिए अगर ये थीटा है तो ऐसा जेड बन रहा है, यहाँ पर भी थीटा होगा, तो अगर ये एंड अगर हमारे पास में टी अगर इस थीटा के जानिब आए तो ये कंपोनेंट होगा टी कॉस थीटा, और इसके मुखालिफ जाए तो ये होगा हमारे पास में टी साइन थीटा, है ना। और टी साइन थीटा को कौन बैलेंस करता है, एम आर ओमेगा स्क्वायर, और T cos theta T cos theta को कौन बैलेंस कर रहा है, एम जी। बस इसी का सहारा लेकर हम इसको सॉल्व करेंगे। तो ये हो जाएगा आपके पास में T cos theta equal to M G, equation number first. और ये टी साइन थीटा कौन बैलेंस करता, T sine theta equal to M R omega square, centripetal force. पिछले लेक्चर्स में बहुत सारी बार हो चुका है। क्या करना है, equation number two divided by equation number one, T sine theta equal to M R omega square divided by T cos theta into M G. T T cancel, M M cancel, sine theta one cos theta tan theta होता है equal to R omega square divided by G. Okay, देखिए अब टेन की वैल्यू हमारे पास में कितनी है, टेन की वैल्यू तो हमारे पास में थ्री अपॉन फोर है, यहाँ रख दीजिए three upon four equal to R हमको नहीं पता अभी, आप सोचेंगे are two point one है, लेकिन टू पॉइंट वन नहीं है, एक्स भी उसके अंदर इंक्लूडेड है, मैं आपको बता रहा हूँ। ओमेगा क्या होता है, तो ओमेगा होता है टू पाई एन और उसका स्क्वायर हमको लेना है, और जी की वैल्यू हमको कितना लेना है, पाई स्क्वायर, तो यहाँ पाई स्क्वायर रख दीजिए, है ना। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपके पास में three upon four equal to R, दो का स्क्वायर फोर होगा, पाई का स्क्वायर पाई स्क्वायर होगा, एन का square N square divided by pi का square, pi square pi square cancel, क्या बचेगा हमारे पास में, हमारे पास में बचेगा three upon four equal to four R N square divided by one. देखिए अब सारी वैल्यूज हमारे पास में अगर हमको फ्रीक्वेंसी निकालना, लेकिन आर नहीं है, तो आर हम कैसे कैसे कैलकुलेट करेंगे, साइन थर्टी सेवन हमारे को ये वाला एंगल दिया गया है, है ना, तो हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, देखिए यहाँ पर यहाँ लगाएंगे हम साइन थर्टी सेवन का formula, sine thirty seven, sine का फार्मूला फ्रंट फ्रंट में हमारे पास में एक्स है और फ्रंट अपॉन साइड, साइड हमारे पास में है फ्रंट अपॉन हाइपोटेनियस, हाइपोटेनियस हमारे पास में वन पॉइंट फाइव है ना, तो हमको एक्स निकालना है। साइन थर्टी सेवन की वैल्यू भी आपके पास में दी गई कितनी है, जीरो पॉइंट सिक्स, यहाँ zero point six equal to x into one point five, इसको इधर ले जाइए, ये हो जाएगा आपके पास में zero point six into one point five equal to x. इसका मतलब एक्स इक्वल टू क्या होगा, पंद्रह पंच पंचहत्तर, पंद्रह छः के नब्बे यानी कि नाइन्टी, और दो मुकाम के बाद में आशारिया लगाना है, तो ये हो जाएगा आपके पास में x equal to zero point nine metre, है ना। ये आ गया आपके पास में एक्स, यानी कि ये वैल्यू मेरे पास में आ गई। अब मैं दोनों को ऐड कर लूँगा, एक्स में ऐड कर देंगे तो आर इक्वल टू क्या हो जाएगा, x plus zero point nine, x हमारे पास में कितना है, sorry x plus two point one, x हमारे पास में जीरो पॉइंट नाइन है प्लस टू पॉइंट वन है, तो ये हो जाएगा आपके पास में थ्री पॉइंट जीरो मीटर। ये आके आपके पास में अब रेडियस, अब हमारे पास में रेडियस भी आ चुका है, अब हम रेडियस की मदद से इसको सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पर इसको सॉल्व करवा देता हूँ मैं। हमारे पास में आ, क्या इक्वेशंस थी, इक्वेशन थी हमारे पास में three upon four equal to, ऊपर वाली इक्वेशन देखिए फोर इंटू are कितना आ गया हमारे पास में थ्री आ गया, और एन तो हमको मालूम करना है, multiply by n square divided by one, three three यहाँ से कैंसिल हो जाएंगे और ये हो जाएगा आपके पास में one upon four equal to four n square divided by one, cross multiply कीजिए, ये हो जाएंगे one upon sixteen equal to n का स्क्वायर, है ना। अगर हम यहाँ से एन निकालना चाहें तो एन हमारे पास में क्या आ जाएगा वन अपॉन फोर, ये आ गया आपके पास में एन, और यही हमको कैलकुलेट करना था, एन इक्वल टू कितना आ गया वन अपॉन फोर। इसका यूनिट क्या होगा, इसका यूनिट होगा रिवॉल्यूशन पर second, ठीक है। तो ये हो गया आपका नेक्स्ट एग्जाम्पल। अब इसके और पेज नंबर नाइन पर ही है वन पॉइंट फाइव। सुनिए, a semi a semi vertical angle of a conical section of a funnel is thirty seven. एक हमारे पास में फनल है इस तरह से, और इसका जो सेमी वर्टिकल एंगल है, ये वाला एंगल, ये कितना दिया गया है, theta equal to thirty seven degree, ठीक है। There is a small ball kept inside the funnel. इसमें एक स्मॉल बॉल रखा गया है, इस तरह की एक फनल है आपकी, इसमें एक छोटा सा बॉल रखा गया है, ठीक है। On rotating the funnel, funnel को घुमाने पर the maximum speed that the ball can have in order to remain in the funnel is two metre per second, और वहाँ पर उसकी वेलोसिटी दी गई है v equal to two metre per second. Calculate the inner radius, आपको इनर रेडियस, ये वाला रेडियस are मालूम करना है हमको, यहाँ पर आर कैलकुलेट करना है, ठीक है। ये वाला रेडियस आपको कैलकुलेट करना है। Calculate the inner radius. Is is there any upon is there any limit upon the frequency of rotation. उसके बाद में आपको फ्रीक्वेंसी ऑफ रोटेशन भी मालूम करना है, एन भी कैलकुलेट करना है। How much it is, वो कितना है वो भी बताना है। It is lower और अपर लिमिट, ये लोअर है या अपर लिमिट है, इसका रीज़न भी देना है आपको। और फिर से साइन थर्टी सेवन की वैल्यू आपको दी गई है ज़ीरो पॉइंट सिक्स और जी की वैल्यू आपको दी गई है टेन मीटर पर सेकंड का स्क्वायर, ठीक है। देखिए बहुत आसान एग्जांपल है। मैं इसको सबसे पहले आपको डायग्राम बना देता हूँ। डायग्राम में इसका अगर फोर, तो ये वाला कंपोनेंट जो होगा ये होगा हमारे पास में एन साइन थीटा, और ये वाला कंपोनेंट होगा हमारे पास में एन कॉस थीटा, है ना। ये आ गया आपके पास में कंपोनेंट, और इसको कौन बैलेंस करता, सेंट्रीपिटल फोर्स, ठीक है। देखिए एन साइन थीटा को कौन बैलेंस कर रहा है, एन साइन थीटा को एम जी बैलेंस कर रहा है, इक्वेशन नंबर वन। और एन कॉस थीटा को कौन बैलेंस कर रहा है, इसको बैलेंस कर रहा है M V square upon R, centripetal force, मसाद नंबर दो, है ना। आप यहाँ पर एम आर ओमेगा स्क्वायर भी यूज़ कर सकते हो। आप क्या करना है, one divided by two, one divided by two, one है हमारे पास में N sine theta equal to M G और टू है हमारे पास में N cos theta equal to M V square upon R. M M cancel, N N cancel, sine theta upon cos theta tan theta होगा, इक्वल टू हमारे पास में क्या बचा, ये आर ऊपर चल जाएगा, ये हो जाएगा आर जी अपन we का स्क्वायर। हमको क्या कैलकुलेट करना है, रेडियस निकालना है। रेडियस निकालना है, इसका मतलब V square multiply by tan theta equal to R upon G, है ना। वी की वैल्यू कितनी है हमारे पास में, वी हमारे पास में दो है, तो दो का मुरब्बा चार होगा, दो दूनी चार इंटू टेन थीटा हमारे पास में कितना है, हाँ टेन की वैल्यू जो है आपको मैंने अभी बताया था, टेन की वैल्यू पिछले क्वेश्चन के अंदर कितनी लेना है हमारे को, three by four divided by G कितना है हमारे पास में, जी हमारे पास में टेन है, ये निकल गया आपके पास में R, four four cancel, three upon ten R, इसका मतलब आर इक्वल टू क्या हो जाएगा जीरो पॉइंट थ्री मीटर, ठीक है। ये आ गया आपके पास में आर। अब क्या निकालना है, फ्रीक्वेंसी निकालना है, फिर से वही formula V equal to R omega, omega आपको क्या रखना है, R equal to two pi N रखना है, ठीक है। तो एन यहाँ से क्या आ जाएगा, V upon two pi R. आप इसको घर पे सॉल्व कर सकते हो, आसान है। वी की वैल्यू आपके पास में है, टू की वैल्यू है, पाई की वैल्यू और आर की वैल्यू है, वैल्यू उसको रख दीजिए और उसको सॉल्व कर लीजिए।
देखिए सबसे लास्ट न्यूमेरिकल जो है वर्टिकल Circular motion पर है, example number one point six और पेज नंबर है आपका ट्वेल्व। ठीक है, इसको समझिए, बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है। A tiny stone of mass twenty gram, M आपके पास में है, एक टीनी स्टोन का मास है ट्वेंटी ग्राम, हम इसको लिख देंगे twenty into ten C power minus of three kilogram. <coughs> Okay, tied practically massless inexhibit flexible string, इसको एक फ्लेक्सिबल स्ट्रिंग के साथ में बांधा गया है और उसे एक वर्टिकल Circular motion perform किया जा रहा है। ठीक है, तो एक आपके पास में बीस ग्राम का एक मास है जिसे इस तरह से वर्टिकल Circular motion में घुमाया जा रहा है। तीन प्लेस हमको पता है, लोअर, मिडल और हायर। ठीक है, क्या बोल रहा है वो, speed of the stone is eight metre per second. Stone की जो स्पीड है वो एट मीटर पर सेकंड है। When the centripetal force is exactly equal to the force of tension. जो एट मीटर पर सेकंड जो वेलोसिटी दी गई है आपको, वेलोसिटी वो एट मीटर पर सेकंड जो है वो कहाँ दी गई है, उसने कंडीशन बोला है कि वहाँ पर सेंट्रीपिटल फोर्स टेंशन फोर्स के इक्वल है। तो अगर आपने हमारा ये वर्टिकल Circular motion का लेक्चर देखा है तो उसमें मैंने आपको बताया था कि मिड पॉइंट पर सेंट्रीपिटल फोर्स इक्वल टू होता है टेंशन फोर्स के, आप जाके देख सकते हैं, है ना। तो यहाँ पर क्या लगेगा फिर एम लगेगा, यानी कि ये एम प्लेस पर आपको वेलोसिटी दी गई है। ठीक है, आगे क्या बोला है सुनिए, आगे उसने बोला है कि calculate the minimum and maximum kinetic energies of the stone during the entire circle. पूरे इंटायर सर्कल पे हमको मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी, यानी कि हमको काइनेटिक एनर्जी निकालना है, एक मैक्सिमम और काइनेटिक एनर्जी मिनिमम, ये कैलकुलेट करनी है हमको। ओके, और क्या बोला है सुनिए, खैर आगे का पार्ट हम आगे का आगे इसको सॉल्व करते हैं। अब मैक्सिमम और मिनिमम कहाँ होंगे ये बड़ी सोचने वाली बात है। तो देखिए अगर हमको पता है इसकी इक्वेशंस, तो यहाँ हम जानते हैं velocity under root of five R G होती है, यहाँ थ्री आर जी और यहाँ पर आर जी। तो जहाँ पर वेलोसिटी सबसे ज़्यादा होंगी तो काइनेटिक एनर्जी भी वहाँ पर सबसे ज़्यादा होगी। इसका मीन्स ये है कि काइनेटिक एनर्जी यहाँ पर मिनिमम सॉरी यहाँ पर मैक्सिमम होगी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर सबसे ज़्यादा वेलोसिटी होती है, और काइनेटिक एनर्जी यहाँ पर मिनिमम होगी। ठीक है, तो ये दोनों एनर्जीज हमको यहाँ पर कैलकुलेट करना है, तमाम वैल्यूज हमारे पास में दी गई है। ठीक है, आइए हम इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो देखिए काइनेटिक एनर्जी सबसे पहले हम यहाँ पर निकालेंगे मैक्स, एल से एम पर, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी हमने लगा दिया एल से एम पर। तो देखिए कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी क्या कहता है, total energy at point L equal to total energy at point M, है ना। तो टोटल एनर्जी का फार्मूला क्या होता है, kinetic energy at point M L plus potential energy at point L equal to kinetic energy at point M plus potential energy at point M, है ना। तो kinetic energy at point L क्या है वो हमको कैलकुलेट करनी है। हम यहाँ लिखेंगे kinetic energy at point L equal to Sorry plus potential energy at point L क्या है। अगर मैं यहाँ से मेरा रेफरेंस पॉइंट लूँ तो यहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी, अगर यहीं से रेफरेंस पॉइंट है तो हमारी जो हाइट है वो जीरो होगी, यानी कि पोटेंशियल एनर्जी यहाँ पर क्या हो जाएगी, zero equal to kinetic energy at point M हमारे पास में क्या है, तो हम ये लिखेंगे one upon two M V का स्क्वायर, यहाँ पर लगा दीजिए एम प्लस जब हम एल से एम पर जाएंगे तो हमारा पोटेंशियल एनर्जी क्या होंगी, एम जी एच, और एच कितना हमारा रेडियस are है, तो एच किसके बराबर होगा, आर के बराबर होगा, तो यहाँ पर क्या लग जाएगा एम जी आर, ठीक है। देखिए फिर हमारे पास में क्या बचेगा, kinetic energy at point L equal to half M V square M plus M G R, है ना। यहाँ से क्या कॉमन निकलेगा, एम निकलेगा, यहाँ बचेगा one upon two multiply by V M का square plus G R. M कितना हमारे पास में, एम हमारे पास में twenty into ten C power minus के थ्री इंटू यहाँ पर वन अपॉइंट टू है, वी एम हमारे पास में कितना है, वी एम आठ है, आठ का स्क्वायर क्या होगा, आठ आठ ही चौंसठ होंगे, मैं डायरेक्ट लिख रहा चौंसठ के हाफ थर्टी टू होंगे, प्लस जी हमारे पास में टेन है और आर आर हमारे पास में आ, कितना दिया गया है, आर हमारे पास में वन पॉइंट एट है, क्वेश्चन के अंदर दिया गया है। देखिए शायद मैं आपको बताना भूल गया हूँ, हाँ आपको इसका लेंथ कितना लेना है, लेंथ लेना है आपको रेडियस उसका वन पॉइंट एट मीटर, यहाँ लिख लीजिए कि जो हमारा आर है वो है वन पॉइंट एट मीटर, ठीक है। चलो ठीक है, इसको सॉल्व करते हैं। ये हो जाएगा twenty into ten C power minus के थ्री, ये हो जाएंगे थर्टी टू प्लस ये हो जाएंगे आपका एटीन, है ना, मल्टीप्लाई करेंगे तो टेन से, तो ये हो जाएंगे आपके twenty into ten C power minus के थ्री, और इन दोनों के एडिशन जब करेंगे तो थर्टी टू में एटीन मिला लीजिए, आठ और दो दस का सिफर, हाथ के आए एक, तीन और एक चार और एक पाँच, है ना। इसका मतलब क्या हो जाएंगे, पचास को बीस से ज़ाब करेंगे तो पाँच दूनी दस, ये हो जाएंगे आपके हज़ार इंटू टेन से पावर माइनस के थ्री, यानी कि दोनों कैंसिल, यहाँ क्या बचा वन। तो काइनेटिक एनर्जी कितनी आ गई हमारे पास में, काइनेटिक एनर्जी आ गई वन जूल, कितनी हो गए वन जूल। ये कहाँ पर है, पॉइंट लेंगे हम एम और एच, कौन से लेंगे एम और एच, फिर से लगा दीजिए यहाँ पर total energy at point M equal to total energy at point H. Total energy क्या होता है, kinetic energy at point M plus potential energy at point M equal to kinetic energy at point H plus potential energy at point H, ठीक है। काइनेटिक एनर्जी यहाँ पर क्या होंगी एम पर, ये होंगी हमारे पास में हाफ एम we square, यहाँ पर एम लगा दीजिए, प्लस अगर हम यहीं से चलना शुरू करें तो हमारा पोटेंशियल एनर्जी कितना हुआ, ये हमारा रेफरेंस पॉइंट है, तो यहाँ कोई कोई किस्म की हाइट नहीं होगी, यानी कि potential energy zero equal to kinetic energy at point H, ये हमको कैलकुलेट करना है, प्लस अगर हम यहाँ से मूव करें एच पर तो हमारा एम जी वो कितना होगा, potential energy M G H, और एच कितना अपने पास में आर है, तो ये हो जाएगा आपके पास में एम जी आर. इसका मतलब क्या हो जाएगा, इसका मतलब kinetic energy at point H हमारे पास में क्या हो जाएगा, ये माइनस ये प्लस का इधर आ जाएगा, ये हो जाएगा हाफ एम we square और ये प्लस का इधर आएगा minus of M G R, ठीक है। यहाँ से एम कॉमन निकाल लेंगे, यहाँ बचेगा one upon two V M का स्क्वायर और यहाँ पर माइनस ऑफ जी are. इसका मतलब वी हमारे पास में बीस ज़रब दस की कुव्वत मनफी का तीन है, ये वन अपॉइंट टू और वी की वैल्यू हमारे पास में आठ है, आठ का स्क्वायर चौंसठ होता है, मतलब यहाँ पर कितना बचेगा बत्तीस माइनस जी कितना था दस था और ये था आपके पास में R one point eight. Okay, तो ये सारी स्टेप एज it is है, बीस twenty into ten power minus के थ्री, थर्टी टू माइनस यहाँ ये ये हो जाएंगे आपके एटीन, ठीक है। तो क्या बचेगा, ये बचेगा kinetic energy equal to thirty two में से एटीन जाएंगे तो कितने बचेंगे फोर्टीन बचेंगे, कितने बचेंगे फोर्टीन। तो ये हो जाएंगे twenty into ten से पावर माइनस के थ्री मल्टीप्लाई बाय फोर्टीन, सही है ना। बारह में से आठ गए चार और दो में से एक गए, हाँ बराबर है फोर्टीन। तो यहाँ क्या बचेंगे फोर्टीन मल्टीप्लाई बाय टू तो हो जाएंगे ट्वेंटी एट, यानी twenty two eighty into ten से पावर माइनस के थ्री। फोर्टीन को ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करना है, चौदह सिफर सिफर चौदह तीन अट्ठाईस, दो सौ अस्सी बराबर है, ठीक है। यहाँ क्या बचेंगे, ये बच जाएंगे दो सौ अस्सी ज़रब दस की बाद मनफी का तीन, यानी कि काइनेटिक एनर्जी कितनी आ गई एच पॉइंट पर zero point two eight zero joule, ठीक है। देखिए हाँ देखिए अभी इसके आगे का पार्ट उसने क्या बोला है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, सुनिए इसी डायग्राम पर मैं बता रहा हूँ। Let theta equal to zero be the angular position of the string when the stone is at the lower lowest position, यानी कि अगर ये स्ट्रिंग ये वाले लोएस्ट पोजीशन पर है तो यहाँ पर थीटा इक्वल टू कितना है जीरो, ये उसने बात बताई आपको। आगे क्या क्या बोला है, determine the angular position of the string when the force due to the tension is numerical equal to the weight of the stone. उसने ये बताया कि अगर ये थोड़ा सा आगे जाए, कंसीडर करो ये पॉइंट आप कुछ भी ले सकते हैं, हम पी लिख लेते हैं, तो अगर इस पॉइंट पर T equal to M G के इक्वल हो, है ना, टेंशन फोर्स अगर एम जी के इक्वल हो तो ये वाला जो थीटा है ये आपको यहाँ पर कैलकुलेट करना है। यही बात समझ में। पहले तो यहाँ थीटा इक्वल टू जीरो है, लेकिन अगर इसमें एंगुलर डिस्प्लेसमेंट हुआ तो अगर इस पॉइंट पर T equal to M G के बराबर हो तो ये आपको थीटा निकालना है यहाँ पर, ठीक है, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट यहाँ पर कैलकुलेट करना है। बस इतनी चीज़ें आपके सामने दी गई, देखिए बहुत आसान है, इसको कैसे हम सॉल्व करेंगे। ओके, तो देखिए हम जानते हैं टी इक्वल टू क्या है एम जी। हमको टेंशन की जनरल इक्वेशन पता है, जनरल इक्वेशन क्या होती है, वो होती है M G cos theta plus M V square upon R equal to M G. M M M cancel, क्या बचेगा यहाँ बचेगा V square upon R equal to G, और इधर प्लस का इधर जाकर माइनस का जी कॉस थीटा, है ना। तो क्या बचेगा V square equal to R, यहाँ से जी कॉमन निकाल लीजिए, यहाँ बचेगा वन माइनस कॉस थीटा, ये निकल गया आपके पास में we square, ये कहाँ पर निकाल रहे हैं हम पॉइंट पी पर। तो हमको अब ये वी पी निकालना पड़ेगा, वी पी हम कैसे निकालेंगे, तो ये आपका लोएस्ट पॉइंट है, ये पी पॉइंट, हम क्या करेंगे एल से पी पर फिर से हमारा कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी लगाएंगे, तो हम यहाँ लगाएंगे total energy at point L equal to total energy at point P. Total energy का फार्मूला काइनेटिक एनर्जी, देखिए मैं डायरेक्ट अभी एक स्टेप को कम कर रहा हूँ, आप सभी को पता है कि लोएस्ट पॉइंट पर पोटेंशियल एनर्जी जीरो होती है, तो हम सिर्फ यहाँ पर लोएस्ट पॉइंट पर काइनेटिक एनर्जी लिखेंगे, पोटेंशियल एनर्जी जीरो है। टोटल एनर्जी क्या होगा यहाँ पर एट पॉइंट पी, तो ये हो जाएगा kinetic energy at point P plus potential energy at point P, ठीक है। Kinetic energy at point P हमारे पास में कितनी अभी अभी हमने कैलकुलेट कर ली है की है, वह है one equal to kinetic energy at point P हम ये लिखेंगे one upon two M V का square P plus potential energy at point P कितना है, तो पोटेंशियल एनर्जी का फार्मूला होता है एम जी एच, ठीक है। लेकिन अभी एच की हमको थोड़ी सी डिस्कस करनी है। देखिए एच क्या होगा, हमने क्या किया, ये जब यहाँ से यहाँ गया तो इतना जो डिस्प्लेसमेंट है ये हाइट इसकी एच है, कितनी है एच। अब हमको इसका रेडियस एच लिखना है, एच कितना हुआ है ना, ये आपका एच आया। जब हम यहाँ से यहाँ गए तो हमारा एच जो है वो इतना है, लेकिन पूरा रेडियस हमारे पास में कितना है, तो देखिए पूरा रेडियस हमारे पास में है R, R equal to R किन किन चीज़ों पर मुनहसिर है, ये है आपके पास में एच प्लस, और यहाँ पर एक कंपोनेंट बनेगा, अगर ये थीटा इधर जाएगा रेडियस तो ये बन जाएगा आपका आर कॉस थीटा और ये बनेगा are sine theta. तो ये किस किस पर डिपेंड है, H plus R cos theta. अगर हम यहाँ से एच निकालना चाहें तो R minus R cos theta, इसका मतलब एच इक्वल टू are को बाहर निकाल लो, वन माइनस कॉस थीटा। ये एच बड़ा इंपॉर्टेंट है इसके अंदर, है ना। तो ये हमने निकाला एच कितना निकला, R minus R cos theta, इसमें रख दीजिए half M V square P plus M G, और एच कितना हमारे पास में एम जी, आर एच कितना है R into one minus cos theta, ठीक है। अब यहाँ से क्या कॉमन निकलेगा, यहाँ से जो कॉमन निकलेगा वो निकलेगा काइनेटिक एनर्जी हमारे पास में वन है, वन इक्वल टू यहाँ से कॉमन निकाल लीजिए, एक काम करते, अच्छा चलो वैल्यूज़ को पुटअप कर लेते, one upon two as it is होगा, one upon two M V P square किसके बराबर है, ये है हमारे पास में R G into one minus cos theta plus M G R into one minus cos theta. इसका मतलब ये है कि वन इक्वल टू, यहाँ से क्या कॉमन निकालेंगे हम दोनों में, यहाँ निकालेंगे हम एम जी आर और M G R one minus cos theta common निकालेंगे तो अंदर क्या बचेगा, इसमें से बचेगा वन अपॉन टू प्लस यहाँ बचेगा वन अपॉन वन। इसको सॉल्व करेंगे तो one equal to M G R equal to one minus cos theta, ये इसको सॉल्व कीजिए, ये हो जाएगा आपका three upon two, three upon two उधर चले जाएगा तो क्या हो जाएगा ये two two upon three equal to M G R into one minus of cos theta. हमको थीटा निकालना है यहाँ पर, है ना। तो नेक्स्ट स्टेप इधर देख लीजिए, थीटा कितना हो जाएगा हमारे पास में, ये हो जाएगा two upon three M G R नीचे चल जाएगा, यहाँ बच जाएगा वन माइनस कॉस थीटा, है ना। अब हम इसकी मदद से यहाँ पर थीटा निकाल सकते हैं। तमाम वैल्यूज़ को रख लीजिए, वन को इधर ला लीजिए।